दोस्तों, आज हम बनाएँगे एक ऐसा नाश्ता जो एकदम बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और चटाकेदार होगा। और ये बनने वाला है घर के आटा और उबले हुए चावल से। तो दोस्तों, वीडियो में बने रहिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें और साइड वाली घंटी भी ज़रूर दबा दें, आपको हमारे नए वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाया करेगा। तो हमने यहाँ पर सबसे पहले उबले हुए एक बाउल चावल लिए हैं और थोड़ा सा यहाँ पर ले लिया है आटा। इसमें डालेंगे थोड़ा सा मिर्ची सॉक्स और सोया सॉक्स। इससे जो है ना बहुत ही अच्छा टेस्ट और चटाकेदार आता है। थोड़ा सा रसोई तड़का डालेंगे और अब यहाँ पर डालेंगे थोड़ी सी मेथी। अगर आपके पास हरा धनिया है तो आप हरा धनिया भी ज़रूर डालें। और यहाँ पर थोड़ी मिर्ची लाल पाउडर, नमक स्वाद अनुसार और अब इसे यहाँ पर मिक्स कर लेंगे अच्छी तरीके से। चावल को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब यहाँ पर हम लेंगे आटा। आटे को हमने अच्छे से चीकना कर लिया है। इसका यहाँ पर छोटी छोटी लोई यहाँ पर इस तरह बना लेंगे। लोई छोटी छोटी बना लिया, सूखा आटा लेंगे। इसमें इस तरह से इसे पेड़े को इस तरह से मिक्स करेंगे और इसकी यहाँ पर एक छोटी छोटी पूरी की तरह इसको हम बेल लेंगे। जैसे छोटी पूरी होती है ना, बिल्कुल इसी तरह से। अब आप देख सकते हैं सारी जो मैंने रोटी थी ना, पूरी ये सारी बना लिया है। अब यहाँ पर इसे गार्निश करेंगे टमाटो सॉस से। पूरी रोटी पे अच्छे से इसे फैला देंगे, इससे बहुत ज़्यादा टेस्ट आता है। और जब बच्चे खाते हैं ना, बड़े खुश होकर खाते हैं, बहुत ही टेस्टी लगती है ये। और बड़े छोटे कोई भी इसे सब कर सकता है, बहुत ज़्यादा टेस्ट पसंद भी बहुत जल्दी आने वाली है। जो मैंने मिक्स किया हुआ मसालों से जो चावल बनाए थे, वो चावल मैंने इसके अंदर डाल दिए हैं। चावल इतना ही डालना है जितना हमारे इसमें आ, आ जाए। और आप देख सकते हैं, इसे केवट सकते हैं। मैंने इसे अच्छे तरीके से इस तरह सा समोसे की तरह इसे बंद कर लिया है। और अब इस तरह बंद करना है कि आप उसमें एक दूसरे का जो किनारा है चिपक जाए, नहीं तो फ्राई करते हुए ये बहुत ज़्यादा परेशान करता है। तो मैंने इस तरह से चारों तरफ से अच्छे से इसको चिपका लिया। मैं सभी को इसी तरह बना लूँगी। और अब आप देख सकते हैं सारे को अच्छे से मैंने बना लिया है। अब यहाँ पर लेंगे तवा और तवा पर ही हमें इसे बनाना है। ज़्यादा तेल खर्च करने की ज़रूरत नहीं है, थोड़े से तेल में, थोड़े से खर्चे में ये बनकर तैयार हो जाती है और टाइम भी ज़्यादा नहीं लगता है। अब यहाँ पर हम लेंगे रिफाइंड तेल। आप चाहे तो यहाँ पर घी भी ले सकते हैं। मैंने यहाँ पर रिफाइंड तेल डाल दिया है थोड़ा सा और इसके अंदर इस बोरी को मैंने ऐसे रख दिया है। अब आप देख सकते हैं ऊपर की साइड से भी इसे ब्रश की मदद से हम लगा लेंगे। आप चाहे तो चम्मच से भी इसे लगा सकते हैं। अब मैंने यहाँ पर एक साइड से इसे हल्का गोल्डन कलर कर लिया है। अब मैं इसको यहाँ पर पलट दूंगी। अब आप देखिए बड़ा आसान है पलटना, इसमें कोई झंझट नहीं है, कोई परेशानी नहीं है, बहुत ही आसान बनने वाली है। जैसे हम पराठे बनाते हैं ना, ऊपर नीचे तेल लगाकर उसी तरीके से इसको हम यहाँ पर बनाने वाले हैं। तो मैं आपको एक बनाकर दिखा रही हूँ पहले कि किस तरह ये बनने वाली है। अब मैंने दूसरी वाली भी इस तवे के ऊपर रख दिया है। अगर आपका तवा ज़्यादा है तो आप ज़्यादा भी इस पर रख सकते हैं।
लेकिन मेरा तवा ज़्यादा बड़ा नहीं, इस पर दो बहुत ज़्यादा काफ़ी है। दो से ज़्यादा रखूँगी तो कच्ची भी रह सकती है और चिपक भी सकती है आप उसमें। तो मैंने इसे एक साइड से फिर से पलट दिया है और इसको भी मैं इधर से भी पलट दूँगी। अब आप देख सकते हैं दोनों साइड से ये कितनी अच्छी तरीके से बनने वाली है और कितनी प्यारी लगने वाली है और कितनी टेस्टी। तो दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आपको ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा पसंद आई होगी या फिर आने वाली है। तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक ज़रूर करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना और बेल आइकन का बटन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। लीजिए, मैंने इस तरह से इसे पका लिया है और इसको मैं सबको यहाँ से दोनों को उतार लेती हूँ और जितनी भी मेरी ये पूरी है मैं सबको इसी तरह बना लेती हूँ। अब आप देख सकते हैं क्या लुक नाश्ते में आया है। मैंने सारा नाश्ता बनाकर तैयार कर लिया है। अब इस नाश्ते के हम कर लेते हैं कट। आप वैसे आपकी इच्छा है, आप बिना कट किए भी इसे रख सकते हैं। इस तरह से चाकू की मदद से हम इसे कट कर लेंगे और अंदर से इसका टेक्सचर देखिए, कहीं से ये कच्ची भी नहीं और कितनी टेस्टी स्वादिष्ट लग रही है दोस्तों। और अब इसे सर्व करने के लिए यहाँ पर लेंगे टमाटो सॉस और दही। आपकी इच्छा है आप यहाँ पर कोई चटनी भी रख सकते हैं। ज़्यादातर हम इसको दही से ही सर्व करते हैं, बच्चे भी खाकर बहुत खुश हो जाते हैं। तो उम्मीद करती हूँ आपको ये रेसिपी बहुत बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। तो चलते हैं, मिलते हैं अगले एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक बनाते रहिए और टेस्ट लेते रहिए। बाय बाय, अल्लाह हाफ़िज़।